नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल astro bani में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करती हूँ कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। जिस किसी ने भी अब तक हमारे न्यू चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी वीडियो के नीचे उस नए चैनल का लिंक है, वहां पर जाकर आप लिंक में क्लिक कर कर हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां पर भी आपके लिए रोजाना नई वीडियोस हम डालेंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो है कि मन से नफरत को मिटाने के लिए, यानी कि किसी और के मन से आपके लिए नफरत को मिटाने के लिए, टूटे से टूटे रिश्ते को जोड़ने के लिए, उसको बचाने के लिए, संबंधों को खराब होने से बचाने के लिए आपने ये उपाय करना है। आजकल का जो समय चल रहा है, रिश्ते बनते बाद में हैं और टूट पहले जाते हैं। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं, किसी मैरिड कपल में हैं, या अगर आप माता पिता हैं, बच्चों के साथ आपका संबंध खराब है, किसी सगे संबंधियों के साथ संबंध खराब है, फ्रेंडशिप में कोई प्रॉब्लम आ रही है, मतलब कोई ऐसा रिश्ता जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है पहले कुछ दिनों में या पिछले कुछ समय में, और अब वो रिश्ता खराब होने के कगार पर आ गया है और आप चाहते हैं कि वो रिश्ता खराब ना हो, टूटे ना, तो उसके लिए आपने ये उपाय करना है। सबसे पहले बताते हैं कि कारण क्या है इन रिश्तों का अचानक से टूट जाने का या इतने गहरे रिश्तों का खराब हो जाने का। इसका कारण है आपके राहु केतु ग्रहों का खराब दिशा में चलना या कमजोर हो जाना। अगर आपका राहु केतु के जो ग्रह हैं खराब दिशा में चल रहे हैं या बहुत ज्यादा कमजोर हो चुके हैं, तो ये आपके बहुत महत्वपूर्ण और बहुत गहरे रिश्तों को खराब करना शुरू कर देंगे। वो चाहे हस्बैंड वाइफ के हो, आपके फ्रेंडशिप के हो या सगे संबंधियों के हो, वो ऐसे रिश्तों को तोड़ना शुरू कर देते हैं। तो उसके लिए आपने अपने राहु और केतु ग्रह को स्ट्रॉन्ग करना है, जिसके लिए आपको उपाय बता रहे हैं। बहुत आसान उपाय है। अगर आप दोनों कर सकते हैं अपने रिश्ते को बचाने के लिए तो दोनों कीजिए। अगर किसी भी कारणवश कोई एक पर्सन नहीं कर पा रहा है और आप करना चाहते हैं तो आप कीजिए। वो पार्टनर देखेगा कैसे आपकी तरफ भागा चला आएगा और रिश्तों की कदर बहुत बढ़िया तरीके से उसको समझ आ जाएगी। तो बताते हैं कि उपाय क्या है। पहला उपाय ये है कि आपने रोजाना सुबह के वक्त गणेश जी की आराधना करनी है, यानी कि गणेश जी की पूजा करनी है अपने घर के पूजा घर में बैठकर, अपने घर के जो आपका पूजा स्थान होगा वहां पर बैठकर गणेश जी की आराधना। दूसरा जो उपाय है उसमें आपने रोजाना सुबह उठकर अपने बिस्तर पर बैठे बैठे ही एक सौ आठ बार एक मंत्र का जाप करना है। आपने बोलना है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस मंत्र को आपने रोजाना सुबह एक सौ आठ बार बोलना ही है।
उसके बाद जो तीसरा और बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय है, जो आपने सिर्फ एक बार ही करना है, वो उपाय है कि अगर किसी गरीब कन्या की, गरीब लड़की का विवाह आपके आसपास हो रहा है या कहीं पूछ सकते हैं कि किसी गरीब कन्या का उपाय, गरीब कन्या का विवाह होने वाला है, तो वहां पर जाकर आपने कोई दान पुण्य करना है। दान में आप उन्हें कुछ भी दे सकते हैं, कुछ पैसों का दान कर सकते हैं, कपड़ों का दान कर सकते हैं। सबसे बड़ा अगर आपको बताएं दान, तो सबसे बड़ा दान होगा वहां पर कि आप राशन दान करें। राशन में आप कुछ भी दान कर सकते हैं, चाहे चावल हो, चाहे दाल हो, आटा हो, कुछ भी। अगर आप ये दान कर देते हैं तो यकीन मानिए राहु और केतु के जितने भी बुरे प्रभाव आपके जीवन में अब तक चल रहे हैं वो उसी दिन से उपाय करते करते ही आपके खत्म हो जाएंगे और आप देखेंगे कि आपका पार्टनर कैसे आपकी तरफ भागे चला आ रहा है और आपके संबंध फिर से मधुर और बहुत ही प्यारे हो जाएंगे। तो ये उपाय जरूर कीजिएगा, इसका जो रिजल्ट है उपाय करते करते ही आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।